नमसभार दोстतो मैं डॉक्तर जनीष आपको मेरा चैनल में बहुत-बहुत स्वागत। है दोस्तो आज की सी मिचेश का इंसर देने वाला हो तो इस पैसे में और तक देखेंगा तो आपको कॉस्टों का इंसर इस वीडियो में साइध मिल जाएगा तो चलिए इस वीडियो दावा एक साथ क्या खाया जा सकता है तो देखिए होमिपैथिक के साथ ऐलोपैथिक दावा भी लेनी चाहती है तो आप इसका थोड़ा बूत अंतर दे सकते हैं जिसके पंदर से 20 मिनट के बाद आप ऐलोपैथिक दावा यूज़ कीजिए तो कोई भी इसका साइट नहीं हो होगा है यह तो आप थोड़ाओ कर्ष्ट कीजिए महनत कीजिए इसके बाद हर्यों जी का सवाल हर्यों कुमर्च जी का सवाल है कि खराबी कर जाएगा तो उसका रिस्क कौन लेगा देखिए कोई भी दावा कोई भी साइट नहीं होता है होमिपैथिक में बहुत ही कम होता है तो ऐसे तो मैंने नहीं सुने है कि होमिपैथिक दावा भी साइट हो तो मुझे बताएगा कि कौन सी दावा आपको साइट इफेक्ट होमिपैथिक में देता है इसके बाद ऑल आफ यू खनाजी का सवाल देते हैं कि यह पूछते हैं कि स्पोर्डिंग डॉर्प भी तो नहीं है कि आपको यूज करना चाहते हैं तो यह कर सकते हैं तो मुझे लिए इसके बाद नितिन यादो जी का सवाल है कि सर यह बता दिजिए कि लाइको पूडियम कब और कितने टाइम में लेनी है यदि आप थटीश पोटेंसी कर रहे हैं तो आपको दो बद तीन टाइम लेना है के बाद हेमान हेमान तीका गुपता जी का सवाल है कि पिलीज रिपिलाई मुझे कोई दिक्कत तो नहीं है बस बहुत कॉफ निकलता है और तो इसके लिए आप वीजल का मिक्सर शिरफ आप तो लहीं रही है इसके साथ एक टाट होमीपैथिक मेडसिन है होमीट एक टार्पी से आप 200 पोटेंसी में दोबंद सुबह दोबंद साम को आप लिजेएगा तो कफी की समस्या है और ठीक हो जाएगा इसके बाद सानु गुपता जी के सवाल है कि सर जी मेरा जीमेल एकाउंट रिक अगर कर तो आप एक स्मॉल टाउन गर्ल्व जी का सवाल है कि पाच मंत के बेवी का दे सकते हैं नोरफा जील तो आप इसे आप अडाएमल दोझ प्रुवबंद साम को आप दीजेगा तो जो समस्या हो जाएगी इसके बाद मीस्ट्रवन कुमरत ठीक हो सवाल है कि सर डिरेक्ट जीप ले प आप डिरेक्टली आप जीव पर नहीं ले सकते हैं कि यह मदट इंचा में आती है और यह जर्मान का हुमीपैथिक मैडसे नहीं तीसे आप दससे पंदर पूंद स्रमन जी आप दससे पंदर पूंद आधे का पानी मडाल कर लीजेगा तो बहुत ही अच्छा बिलता है यह मैडसें हैं बहुत ही जल्दी आपके भीमारी जो है ठीक हो जाएगे थाएक्यू सो मच कोमेंट करने के लिए मैसेज करने के लिए और बिनो द महत्वारजी का सवाल है कि मास्पेस्यों को खिचाव जलन ठेक करेगी तो हाँ गठिया के लिए जो मैंने जो वीडियो बनाया है इसमें है मुसाज सिर्फ मैंने बता हैं इसमें आप कोमेंट किये हैं तो इसके लिए तीदवा ठेक तो ही है इसके साथ आप और एक होमिपाति मेटिसिन आप साथ में ले सकते हैं बिसकम अलबम बहुत ही अच्छे होमिपातिक मेटिसिन है किचाव के लिए और एदि आपको कोई लंबा समय से आपको विमारी है तो मेटुराइनम टूहेंड़ सीच पोटेंसी माफ दो बुन सुबह दो बुन साम को आप लिजेगा तो डो बुन कितने पानी में लेनी है सरक्त दो बुन कितने पानी मे देंगे मदर तेंचा होता है वो पानी के साथ लिया जाता है इसाथ है आपको आपको गयागिसिन है तो आप मुझे एक बर बताएं कि को Somewhere ले रहे राल कर पीनी चाहिए और यदि आपको टालूजन में कोई मेर्सिन है या 30 ch 206 प्रोटेसिमी या वन इम्पोटेसि में जा 6 प्रोटेसिम कोई आपके पास हैं तो आप मुझे एक बार क्या मेंट कीजिएगा और मैं आपको बता था हूं 30 तो आपको दो बुन तीन टाइम लेनी है और तो इसे दो बुन दो टाइम लेनी है और आपको यह लंबे समय से कोई भीमारी है तो एक बाद चुरूर हमें बताएं कि इसके बाद अगला कोस्चन लेलते हैं कि गीता गीता राम जी का सवाल है कि एको नायट 200- Pure 200 कि दी मातरा में लेनी चाहिए है पहुत ही अची मैडल्यय है यह यह आप खोड़ी है और सुबां में दो बोन आपको ली है ज हुआ है तो बहुत अच्छी मैडल्ये मेडसिन है एक अमीत जी का सवाल है किस्वर मुझे बालनेस की समस्या है बाल धिर धर जड़ जड़ रहा है तूट पी रहा है नहाते से में बहुत ज़्यादा हाथ में बाल आ जाती है तो इसके लिए आर एटे नाइन बहुत यच्छी होमीपैथिक मेडिसिन है और एटे नाइन दावा दावा डालकर यह दावा बनाया गया है तो आप एक बार आर एटे नाइन दावा को आप यूज कीजिए यह बाल के लिए बहुत ही अच्छा होमीपैथिक मेडिसिन है और आज वीडियो में बस इतना है अगला वीडियो में और बनाऊगा कोशनों का देखे कोशन दो है और अगला वीडियो में इतना ही टाइम का बनाऊगा जितना हो सकते कोशनों का एंसर देने का कोशिस करूंगा तो थाइकू सो मच वीडियो देखने के लिए वीडियो को लाइक कीजिएगा चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और यदि आपको कोई भी कोशन है तो आप कर सकते हैं उसका इंसर देने का कोशिस जाहिए जाहिए भाराग्व